Hello everyone, welcome back to R T Chocos. So आज हम एक बहुत ही बेहतरीन सी एक रेसिपी ट्राई करने वाले हैं। मैं इसे बेहतरीन इसलिए बोल रही हूँ because ये वाकई में बहुत बेहतरीन है। आप अगर इसे एक बार खाएंगे तो आप खाते रह जाएंगे, ट्रस्ट मी। और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना। और ये रेसिपी बनाने के लिए हम बहुत ही बेसिक Ingredients की ज़रूरत पड़ेगी आपको, जो ईजिली आपकी किचन में अवेलेबल होंगे। तो मैं बनाने वाली हूँ आज nankhatai. और इस nankhatai को बनाने के लिए यहाँ पे हम इसमें कुछ फ्लेवर्स ऐड करेंगे, जिसके अंदर जो हमारा एक स्टार फ्लेवर होगा वो होगा कार्डमम, जो इस nankhatai को और ज़्यादा फ्लेवर्स हम बनाएगा। एंड इसमें हम और ज़्यादा इसको फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें हम Pistachio भी यूज़ करेंगे। सो, यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं क्या क्या Ingredients हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं। तो nankhatai बनाने के लिए यहाँ पे हम यूज़ करेंगे मैदा, और यहाँ पे आपको यूज़ करना है घी। घी आपका सेमी सॉलिड होना चाहिए, यहाँ पे हमको मेल्टेड घी नहीं चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे आपको लेना है सॉल्ट एंड Baking soda, थोड़ा सा Besan और कार्डमम पाउडर। कार्डमम पाउडर मतलब इलायची को पीस के इसका कार्डमम पाउडर बना लिया था। और थोड़े से आपको चाहिए इसमें Pistachio. बस यही थोड़े से Ingredients चाहिए आपको इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो सबसे पहले आपको घी लेना है और ये रेसिपी को आपको घी से ही बनाना है। आपको इसमें बटर या ऑयल ऐड नहीं करना है, क्योंकि इसका जो फ्लेवर आता है nankhatai का वो घी से ही आता है। सो, यहाँ पे मैं शुगर ऐड करना भूल गई थी, तो आपको पाव, वाइट पाउडर शुगर लेनी है। सो, जो भी हम Ingredients यूज़ कर रहे हैं उन सबका मेजरमेंट मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर, कर दिया है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो इसमें हम डालेंगे घी में पाउडर शुगर और हम इसे अच्छे से विस्क करेंगे जब तक कि क्रीमी ना हो जाए। सो, अब आप देख सकते हो जो हमारा घी है वो पूरी तरह से क्रीमी और लाइट हो गया है, लाइट इन कलर। सो अब हम इसके अंदर सीव करेंगे अपने सारे ड्राई Ingredients. सो उसमें मैं डालूंगी Besan और सॉल्ट, एंड उसके अलावा हम ऐड करेंगे मैदा एंड Baking soda, और आपको इसे अच्छी तरह से सीव करना है।
और हम इसे अगेन मिक्स करेंगे और इसके अंदर ही हम ऐड करेंगे अपना कार्डमम पाउडर एंड थोड़े से यहाँ पे मैं पिस्ताचियो यूज़ करूँगी। एंड अब हम इसे हाथ से इसका डो बनाएंगे। जो हमारा जो डो है वो रेडी हो गया है। सो अब आपको इस डो को इक्वल पार्ट में डिवाइड करके इसको रोल करना है। सो, यहाँ पे आपको जिस भी साइज़ की nankhatai बनानी है वो आप साइज़ यूज़ कर सकते हो। सो, यहाँ पे मैं इस साइज़ की अपनी nankhatai बनाऊंगी। सो, रोल करने के बाद आपको थोड़ी थोड़ी से पिस्ताचियो को स्प्रिंकल करना है इस तरह से। सो पिस्ताचियो को थोड़ा सा स्प्रिंकल करने के बाद आपको एक नाइफ की हेल्प से इसमें हल्का सा एक कट देना है, बहुत हल्का सा एक आपको कट देना है, ज़्यादा नहीं। एंड अब हम इसे बेक करेंगे प्री हीटेड ओवन में ऑलमोस्ट ट्वेंटी मिनट्स के लिए।